हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel में। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं पटवारी भर्ती परीक्षा की डेट क्या आगे बढ़ने वाली है या फिर नहीं बढ़ेगी, पूरी जानकारी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर असमंजस की स्थिति बनी हुई है, सभी जो विद्यार्थी हैं वो असमंजस में है। सत्रह अप्रैल को भी त्यौहार पड़ रहा है, दस अप्रैल को जो है आपको पता है कि रामनवमी पड़ने की वजह से डेट को सत्रह अप्रैल किया गया था, लेकिन सत्रह अप्रैल को भी अब त्यौहार पड़ रहा है, तो जो है कि थोड़ी असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि क्या सत्रह अप्रैल को पटवारी भर्ती परीक्षा की एग्ज़ाम होगी या फिर नहीं होगी। इसके अलावा हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि नई भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है, कौन सा है ये विज्ञापन, किन पदों के लिए जो भर्तियां आई हुई हैं, जिसका जो लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने का वो है ग्यारह अप्रैल। पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी, ठीक है। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों के काम के वीडियोस बिल्कुल लेटेस्ट टाइम पर अपलोड होते रहते हैं। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियोज़ अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं विज्ञापन के लिए जो विज्ञापन जारी की गई है, ठीक है, उसके बारे में। तो जो भर्ती के लिए विज्ञापन जारी की गई है वो सीधी भर्ती, परमानेंट भर्ती के लिए है, कोई संविदा भर्ती नहीं है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट भर्ती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये जो है प्रधान कार्यालय न्यायाधीश कुटुंब न्यायालय बिलासपुर से जारी की गई है और इसकी जो लास्ट डेट है इस फॉर्म को फिलअप करने की, उसकी अंतिम तिथि जो है ग्यारह अप्रैल है, ठीक है। तो आप लोग ग्यारह अप्रैल को शाम को पाँच बजे तक इसके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं किन किन पदों के लिए भर्तियां आई हुई हैं और कितने कितने पदों के लिए भर्तियां आई हुई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टेनोग्राफर Hindi के लिए दो पद हैं, सहायक ग्रेड तीन के लिए तीन पद हैं और वाहन चालक के लिए दो पद हैं। कुल मिलाकर के ये सात पदों पर ये जो है भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर जो ज़रूरी चीज़ें आप लोगों के लिए यहाँ बताई गई हैं वो कुछ इस प्रकार की हैं कि सबसे पहले तो शैक्षिक योग्यता देख लीजिए, स्टेनोग्राफर Hindi के लिए क्या क्या कहा गया है, ठीक है। तो शैक्षिक योग्यता यहाँ पर है अनारक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम पैंतालीस और आरक्षित वर्ग के लिए न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। अब इसके अलावा शीघ्र लेखन तथा मुद्र लेखन परीक्षा बोर्ड या शासन द्वारा, जैसे कि आप सबको पता है कि इसके लिए नियम संशोधित कर दिए गए हैं स्टेनोग्राफर के लिए Hindi शीघ्र लेखन एवं मुद्र लेखन में जो है परीक्षा उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए, तभी आप इसके लिए फॉर्म फिल कर पाएंगे, ठीक है। दोस्तों, अगर आप Chhattisgarh Patwari की बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं तो चक्षु प्रकाशन आप लोगों के लिए लाया है स्टडी गाइड, जहां पर आपको Chhattisgarh Patwari के सिलेबस से रिलेटेड सारे study material एक ही जगह पर मिल जाएंगे। अगर बात करें इसके कंटेंट की तो इस बुक में सबसे पहले आपको पिछले तीन साल के पटवारी के एग्जाम के सॉल्व पेपर मिल जाएंगे। इसके अलावा इसमें हर एक सब्जेक्ट को बिल्कुल बारीकी से कवर किया गया है। आप इस बुक को घर बैठे पा सकते हैं। इस बुक को आप FLIPKART, AMAZON और स्नैपडील की मदद से ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। इस कंप्लीट स्टडी बुक के साथ साथ आप चक्षु प्रकाशन की Chhattisgarh Patwari के प्रैक्टिस सेट्स भी ले सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपनी तैयारियों को और भी अच्छे से कर सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक की लिंक मिल जाएगी, जिसको क्लिक करके आप डायरेक्ट इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं।
इसके अलावा किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से जो है कंप्यूटर की एक वर्षीय डिग-, डिग्री डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए कम से कम। जैसे कि यहाँ डीसीए कहा गया है तो एमएस वर्ड और इंटरनेट का न्यूनतम ज्ञान भी उसके साथ आपका होना चाहिए। तो ये तीनों योग्यताएं अगर आपके पास होंगी तभी आप लोग स्टेनोग्राफर के लिए फॉर्म फिल कर पाएंगे। अब देखते हैं सहायक ग्रेड तीन के लिए। तो सहायक ग्रेड तीन के लिए कुछ इसी तरह से रहेंगी शैक्षणिक योग्यता। वाहन चालक के लिए आप देख सकते हैं शैक्षिक योग्यता कक्षा आठवीं उत्तीर्ण होना चाहिए और हल्का मोटर या वैध अनुज्ञप्तिधारी जीवित लाइसेंस प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, ठीक है, हल्का मोटर यान के लिए। तो इस तरह से ये जो है शैक्षिक योग्यता यहाँ पर दी गई है। आयु की पात्रता, आयु यहाँ पर एक जनवरी 2022 की स्थिति में कम से कम 18 वर्ष और जो है अधिक से अधिक आप ये लगा सकते हैं कि 40 वर्ष अधिकतम होना चाहिए और जिनको छूट मिलती है उनको 45 वर्ष, ठीक है। S T, S C, O B C या फिर विकलांग जिनको भी यहाँ पर छूट मिलती है वो उनका अधिकतम 45 वर्ष रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आवेदन पत्र किस तरह से आपको प्रस्तुत करना है वो देख लीजिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ ये दिया गया है कि आपको आवेदन कैसे करना है। ऑफलाइन आवेदन किया जाना है, ठीक है। ग्यारह ग्यारह अप्रैल तक आपको शाम के पाँच बजे तक बंद लिफाफे में जिस पर स्पष्ट हेतु आवेदित पद यानी कि इस पद के लिए आपको आवेदन करना है वो बंद लिफाफे में आपको लिखना है ऊपर की ओर, ठीक है, कि स्टेनोग्राफर में करना है, सहायक ग्रेड तीन या फिर वाहन चालक में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं शाम को पाँच बजे तक आपका निश्चित रूप से वहाँ पर आवेदन पत्र पहुँच जाना चाहिए। इसके बाद के आवेदन पत्र पर विचार नहीं किया जाएगा। आवेदन पत्र के साथ आपको सभी जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट बताए गए हैं, जो भी डॉक्यूमेंट आवश्यक हैं वो सभी यहाँ पर देना है। इसके अलावा इसकी ये जो वेबसाइट आप देख सकते हैं, वेबसाइट में आपको इसके विज्ञापन का आवेदन का प्रारूप आपको मिल जाएगा। साथ ही हम इस आवेदन का प्रारूप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल से आप, आप ले सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। इसकी नियुक्ति किस तरह से होगी, स्टेनोग्राफर के लिए लिखित परीक्षा आप देख सकते हैं। लिखित परीक्षा में जो है बहुविकल्पी पचास प्रश्नों को शामिल किया जाएगा, प्रत्येक पर एक अंक मिलेंगे और इस तरह से साठ मिनट का यानी एक घंटे का समय आपको दिया जाएगा। पचास प्रश्न और एक घंटे का समय आपको दिया जाएगा। इस तरह से मेरिट लिस्ट बनेगी और पाँच गुना अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। कौशल परीक्षा सौ शब्द प्रति मिनट की गति, ढाई मिनट का जो है ढाई मिनट का आपको समय दिया जाएगा और श्रुत लेखन यहाँ पर आपका किया जाना है। बीस मिनट का समय निर्धारण समय में शुद्धता से कंप्यूटर में टाइप करना होगा। आपको बीस मिनट की निर्धारित समय दी जाएगी और वहाँ पर आपको शुद्धता से टाइप करना होगा, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा जो है किसी तरह का भी मिस्टेक करने पर उसके लिए भी अंक आपके काटे जाएंगे। कौशल परीक्षा आपका सौ अंकों का होगा और जो है उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में ये जो है कौशल परीक्षा ली जाएगी, ठीक है। इसी तरह से सहायक ग्रेड तीन के लिए भी इसी तरह से रहेगा। पचास प्रश्न होंगे लिखित परीक्षा में और साठ साठ मिनट का समय दिया जाएगा। पाँच गुना अभ्यर्थियों को मेरिट लिस्ट से बुलाया जाएगा। फिर कौशल परीक्षा दो सौ पचास शब्द की Hindi गद्यांश को निर्धारित दस मिनट की सीमा में शुद्धता से कंप्यूटर में टाइप करना होगा और अशुद्धि अशुद्धि के लिए जो है माइनस मार्किंग होगा। इसके अलावा सौ अंकों का ये जो पेपर होगा और उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम में इसको लिया जाएगा। लिखित परीक्षा वाहन चालक के लिए भी ली जाएगी, ठीक है। पच्चीस प्रश्न दिए जाएंगे और आधा घंटे का समय आपको दिया जाएगा। दो अंक निर्धारित होंगे और जो है पाँच गुना अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। कौशल परीक्षा में जो है पचास अंकों का कौशल परीक्षा आयोजित किया जाएगा और आपकी कौशल की जांच की जाएगी वहाँ पर आपकी जो है ड्राइवरी से रिलेटेड, ठीक है। गाड़ी चलाकर आपको दिखाना पड़ेगा। चयन सूची फिर उसके बाद जारी की जाएगी, ठीक है। तो ये थी ज़रूरी जानकारी। अगर कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। और इस तरह से आवेदन का प्रारूप है जो कि हमारे टेलीग्राम चैनल से या फिर ऑफिशियल वेबसाइट से जो मैंने अभी ऊपर आपको बताया है उससे आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हुई जो है आवेदन जो भर्ती विज्ञापन जारी की गई थी उसके बारे में जानकारी। अब देखते हैं हम लोग पटवारी भर्ती परीक्षा से संबंधित क्या संशय है उससे रिलेटेड, ठीक है। तो दोस्तों कल के वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ था, ठीक है, कि आवेदन जो है बाईस अप्रैल बाईस मार्च तक आपको आवेदन फिल करना है, जिसकी डेट बढ़ने की कोई संभावना नहीं है। तो जो है बस एक दो दिन का समय है, आप लोग जल्दी से फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा बात है कि परीक्षा की डेट आगे बढ़ेगी या नहीं, बढ़ेगी या फिर नहीं। चलिए इसके बारे में जो है पेपर में एक न्यूज़ यहाँ पर आउट हुई है उसके बारे में देख लेते हैं। तो दोस्तों पेपर में ये जो खबर आउट हुई है उसके बारे में ये जो कटिंग है उसको देख लीजिए। पटवारी चयन परीक्षा की तिथि जो है बदली छात्र असमंजस में। तो एक बार जो है पटवारी चयन परीक्षा की तिथि को बदल दिया गया है दोस्तों, इसके बाद भी छात्र असमंजस में है। और ये असमंजस की स्थिति क्यों बनी हुई है यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं। यहाँ पर दिया गया है कि 10 अप्रैल को पहले परीक्षा जो है आयोजित की गई थी, लेकिन अब उसको 17 अप्रैल कर दिया गया है। 17 अप्रैल क्यों किया गया है? क्योंकि 10 अप्रैल को आपका रामनवमी का त्यौहार पड़ रहा था, ठीक है। लेकिन अब क्या है, व्यापम ने जो है इसको 17 अप्रैल कर दिया गया है। लेकिन 17 अप्रैल को दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ दिया हुआ है कि ईस्टर पर्व है, ठीक है, ईस्टर पर्व है। ईस्टर पर्व के दौरान परीक्षा का आयोजन किस तरह से होगा ये देखने वाली बात होगी। इसी चीज़ को लेकर के सारे विद्यार्थी संशय में हैं कि चूंकि 10 अप्रैल को त्यौहार था इस वजह से परीक्षा डेट को आगे बढ़ा दिया गया है। लेकिन अब 17 अप्रैल को भी ईस्टर का त्यौहार है जो कि ईसाई समाज के लोग 17 अप्रैल को ईस्टर मनाएंगे, ठीक है। तो उस स्थिति में यदि आप समझेंगे, उस स्थिति में यदि व्यापम के पास कोई आवेदन ये प्रस्तुत किया जाता है कि परीक्षा डेट को आगे बढ़ाया जाए क्योंकि उस दिन ईस्टर का त्यौहार है, तो व्यापम इस पर विचार कर सकता है। अभी तक व्यापम के पास कोई जो है आवेदन यहाँ पर नहीं गया हुआ है, लेकिन दोस्तों भविष्य में जाने की पूरी पूरी संभावना है। लेकिन अभी कहने का ये तात्पर्य है, मैंने कल भी आप लोगों को ये बताया था और आज भी यही कह रहा हूँ कि आप लोग सत्रह अप्रैल को ही मान करके चलेंगे। कल मैंने साफ बताया हुआ था कि डेट कोई आगे नहीं बढ़ेगी, इसी चीज़ को आप लोग मान करके तैयारी करेंगे। लेकिन जो अपडेट आई है, ठीक है, उसको भी आप तक पहुंचाना जरूरी है। इस स्थिति में आप ये भी मान करके चल सकते हैं कि अगर कोई आवेदन जो है व्यापम के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है तो संभावना बन सकती है इस डेट को भी आगे बढ़ाने की, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर आवेदन करने की तिथि में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है, आप लोग आवेदन कल तक कर सकते हैं और जो है एग्ज़ाम के डेट को 17 अप्रैल ही मान करके आप लोग चलेंगे। इसके अलावा कोई भी अपडेट आती है व्यापम की ओर से या फिर ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी जानकारी आती है, आप तक बिल्कुल लेटेस्ट टाइम पर पहुँचा दी जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे लेटेस्ट टाइम पर नोटिफिकेशन पाने के लिए। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर देंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।